हेलो प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल है आप सभी के डियर स्टूडेंट्स। तो देखिए प्यारे बच्चों, अपने कर रहे थे फिजिक्स का चैप्टर नंबर फोर जिसका नाम है विद्युत धारिता। ठीक है, तो इसके अपने टोटल चौदह पार्ट कंप्लीट कर लिए थे और आज सेकंड लास्ट पार्ट है पंद्रह नंबर। ठीक है, तो आज का जो अपना टॉपिक है वो बहुत ही छोटा टॉपिक है और लेकिन है काफ़ी इम्पोर्टेंट। इसमें से कई बार कंपटीशन एग्जाम में भी क्वेश्चन पूछे हुए हैं और आपके भी पूछ लेते हैं क्वेश्चन बोर्ड में भी। ठीक है, तो इसको बहुत ही अच्छे तरीके से समझना है। तो करते हैं स्टार्ट। टॉपिक का जो नाम है वो है समांतर प्लेट संधारित्र का ऊर्जा घनत्व। वैसे आप ऊर्जा घनत्व वाला टॉपिक चैप्टर नंबर सेकंड में भी पढ़ चुके हो। वहाँ पे ऊर्जा घनत्व वाले टॉपिक में क्या था, वहाँ पे आपने चालक के लिए निकाला था। ठीक है ना, दूसरे चैप्टर के बिल्कुल लास्ट में जहाँ विद्युत दाब वाला था टॉपिक, तो वहाँ पे आपने ऊर्जा घनत्व निकाला था। बिल्कुल सेम फॉर्मूला अपने यहाँ पे निकालेंगे, लेकिन अब अपने जो किसका निकालेंगे, समांतर प्लेट संधारित्र का। क्योंकि देखो संधारित्र भी एक चालक चालक ही है, एक तरह का दो चालक प्लेटों से बना हुआ होता है, तो इसका भी क्या होता है, कुछ ना कुछ ऊर्जा घनत्व होता है। वही ऊर्जा घनत्व क्या करना है अपने को निकालना है यहाँ पे। तो देखो क्या होता है कि जब अपने कल पढ़ा था कि संधारित्र की प्लेटों के बीच क्या होता है, ऊर्जा संचित होती है, स्थितिज ऊर्जा होती है, ये वाली जो ऊर्जा होती है। और ये ऊर्जा किसके कारण संचित हो जाती है, क्योंकि बैटरी क्या करती है, संधारित्र की एक प्लेट के इलेक्ट्रॉनों को दूसरी प्लेट पर क्या करती है, ट्रांसफर कर देती है। ठीक है ना, तो ट्रांसफर कर देती है, तो उस ट्रांसफर करने में बैटरी को क्या करना पड़ता है, कार्य करना पड़ता है। और वही कार्य क्या हो जाता है, संधारित्र की प्लेटों के मध्य ऊर्जा के रूप में संचित हो जाता है। ठीक है ना, तो अपने क्या है, संधारित्र की ऊर्जा के बारे में ही अब पढ़ने वाले हैं यहाँ पे। तो देखिए जो आपकी बुक में क्या है कि इस वाले टॉपिक से पहले जो प्रीवियस टॉपिक किया था आपने, उसके लास्ट में ना बिल्कुल क्या दी हुई है, थ्योरी दी हुई है काफ़ी, और वही थ्योरी से आपका ये वाला टॉपिक बनता है। अब उस थ्योरी में लिखा क्या हुआ है वो समझ लो आप, और जो मैं बोलूँगा वो सारा कुछ आपको नोट्स में लिखा हुआ मिल जाएगा। वैसे मैंने उसका शॉर्ट फॉर्म यहाँ पे भी लिखा है बोर्ड पर, लेकिन मेरे नोट्स, पीडीएफ नोट्स जो आपको RBSE physics notes जो मेरा Telegram चैनल है, मैं इस पर लिख देता हूँ, कई स्टूडेंट्स को नहीं पता, RBSE physics notes यानी इनको इकट्ठा लिखना, RBSE physics notes. ठीक है, इस पर Telegram चैनल पर पीडीएफ नोट्स अवेलेबल हैं। तो देखो बच्चों होता क्या है कि संधारित्र की धारिता आपको पता है किस चीज़ों पर निर्भर करती है। समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता पहली किस पर, प्लेटों के प्लेटों के क्षेत्रफल पर, फिर डी प्लेटों के मध्य दूरी पर, और तीसरा एप्सिलॉन यानी माध्यम पर निर्भर करती है। तो अब क्या हुआ कि यही चीज़ एक्सपेरिमेंटली देखी गई कि जो संधारित्र की धारिता है वो तो इन चीज़ों पर निर्भर कर रही सी, लेकिन संधारित्र की प्लेटों के बीच जो संचित ऊर्जा है वो भी बिल्कुल धारिता की तरह चेंज हो रही थी। भी जब अपने क्या कर दें कि प्लेटों के मध्य दूरी बढ़ा दें तो क्या हो जाती थी, उसकी जो धारिता है वो बढ़ जाती थी। ठीक है, अब कैसे, सॉरी बढ़ा दें तो वो क्या हो जाती थी, घट जाती थी धारिता। तो उसी तरह ऊर्जा भी क्या हो जाती थी, कम हो जाती थी। और ये प्रयोग दो संधारित्रों पर किया गया कि दो बिल्कुल एक जैसे संधारित्र ले लिए, इस पर भी प्लस क्यू और माइनस क्यू आवेश है और इस पर भी प्लस क्यू और माइनस क्यू आवेश है। ठीक है, इसकी प्लेटों का क्षेत्रफल भी ए है और इसकी प्लेटों का क्षेत्रफल भी ए है। लेकिन अब क्या किया गया कि इसकी जो प्लेटों के मध्य दूरी है वो तो उन्होंने डी रख ली और इधर वाले संधारित्र की प्लेटों के मध्य जो दूरी है वो डी बाई टू रख ली, यानी इसकी आधी रख ली। ठीक है, तो अब जो इसकी धारिता है वो तो अगर मान लो सी है तो ये टू सी आ जाती है धारिता। तो अब ऊर्जा का भी बिल्कुल ऐसा मान प्राप्त हुआ कि अगर इसके लिए ऊर्जा मैं यू मानता हूं तो इसके लिए जो ऊर्जा हो जाएगी वो टू you हो जाएगी। अब ये, ये ऊर्जा किस प्रकार आई तो वो अपने को क्या है समझना था भी किस कारण ये ऊर्जा क्या हो जाती है, डबल हो जाती है अगर अपने प्लेटों के बीच दूरी क्या कर देते हैं, कम कर देते हैं। तो यहाँ से एक चीज पहले ये मानने लगे कि ऊर्जा दूरी पर निर्भर करती है, लेकिन ऊर्जा को संचित, ऊर्जा ओनली दूरी में संचित नहीं होती है, ऊर्जा एक आयतन में संचित होती है। तो बाद में ये चीज का प्रूव किया गया कि जो संधारित्र में संचित ऊर्जा है वो क्या है, आयतन पर निर्भर करती है। ठीक है ना, आयतन पर वो चीज निर्भर करती है। तो अपने क्या है कि आज यही से अपना डेरिवेशन स्टार्ट करेंगे कि संधारित्र में संचित ऊर्जा संधारित्र की प्लेटों के बीच के आयतन पर कैसे निर्भर करती है। अब प्लेटों के बीच का आयतन क्या होगा कि जैसे ही मान लो दो प्लेटें हैं आपके पास, मैं यहाँ पे रखता हूँ, देखो दो प्लेटें हैं तो इस प्लेट का क्षेत्रफल है, इस प्लेट का भी क्षेत्रफल है, तो ये तो क्षेत्रफल हो गया, यानी लंबाई चौड़ाई होगी ना। ठीक है, और ये जो इनके बीच की दूरी है ये आप मान सकते हो इसकी मोटाई हो जाएगी। भाई इसके बीच का जो क्षेत्रफल आएगा पूरा, सॉरी पूरा एरिया जो ये कवर होगा थ्री डी में, ये एक आयतन होगा। ठीक है ना, तो जब प्लेटों के बीच की दूरी कम थी तो ये आयतन कम था, जब दूरी बढ़ा दी तो ये आयतन क्या हो गया, बढ़ गया। तो इस आयतन के बढ़ने घटने से ऊर्जा के मान में क्या होता है, परिवर्तन होता है, और वही परिवर्तन अपने अब समझने जा रहे हैं। तो समझ आ गया भी आज के टॉपिक में अपने पढ़ने क्या वाले हैं, संधारित्र की ऊर्जा की अपने आयतन पर निर्भरता पढ़ रहे हैं, उसके प्लेटों के बीच जो आयतन होता है। तो अब देखो यहाँ से स्टार्ट करते हैं अपने समांतर प्लेट संधारित्र में प्लेटों के मध्य संचित ऊर्जा ये होती है, दो सूत्र लिख दिए, वैसे तीन होते हैं सूत्र। तो संधारित्र की धारिता पर निर्भर करती है, सॉरी संचित ऊर्जा है वो संधारित्र की धारिता पर निर्भर करती है। ठीक है, अब कई स्टूडेंट को लग रहा होगा कि सर ऊर्जा यहाँ पे यू है वो इस सी के क्या है, व्युत्क्रमानुपाती है।
यानी सी क्या है, ऊर्जा के व्युत्क्रमानुपाती, और यहाँ पे तो ये वाला क्या बन रहा है, समानुपाती। तो अब ये उलझन भी थी भी समानुपाती माने या व्युत्क्रमानुपाती माने, ठीक है। तो क्या हुआ कि इस सारी उलझनों को दूर करने के लिए जो ये वाला फॉर्मूला है ये डराइव किया गया। तो क्या है, धारिता प्लेटों के मध्य दूरी पर निर्भर करती है, अतः हम कह सकते हैं कि संधारित्र की ऊर्जा भी प्लेटों के मध्य आयतन पर निर्भर करती है। अब वह यहाँ पे जो ऊर्जा के लिए वर्ड लेंगे वो दूरी ना लेके क्या लेंगे, आयतन लेंगे, क्योंकि ऊर्जा आयतन में ही संचित होती है। संधारित्र की प्लेटों के मध्य जो क्या होता है, आयतन होता है, उस पर क्या करती है, निर्भर करती है। तो अब यही चीज की माना एक समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता कितनी है, सी है, वो अपने मान ली, ये वाला संधारित्र ले लिया, ऊपर वाला, नीचे वाला डायग्राम तो आपको ओनली समझाने के लिए मैंने बनाया हुआ है, तो ऊपर वाला डायग्राम है मेन तो आपका, वैसे ही आपकी बुक में तो इसका कोई डायग्राम नहीं है और आपको बनाने की ज़रूरत भी नहीं है, मैंने चलो बना दिया क्योंकि अपने लिखा था कि एक समांतर प्लेट संधारित्र लेते हैं, इसकी धारिता सी है, प्लेटों के मध्य दूरी डी है और प्लेट का क्षेत्रफल एक है, एक का ए है और दोनों पर प्लस क्यू माइनस क्यू यानी क्यू आवेश है, ठीक है, ये मान लिया। तो अब अगर इस संधारित्र के लिए मैं लिखूं किसका मान, स्टार्टिंग किससे करते हैं अपने, अगर इस संधारित्र की प्लेटों के मध्य आता है, इस संधारित्र की प्लेटों के मध्य विद्युत क्षेत्र, यहां से स्टार्ट करता हूं, मध्य विद्युत क्षेत्र, ठीक है। तो ये E बराबर आपको पता है सिग्मा बटा एप्सिलॉन नॉट होता है, या सिग्मा को अपने Q बटा A epsilon not लिखते हैं, ये लिखते हैं। तो अगर मैं यहाँ से Q का मान निकालूं तो Q का मान क्या आ जाएगा, यहाँ से ये वाला A epsilon not इधर गुणा हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा A epsilon not और E, इसको दे दो समीकरण नंबर एक, ठीक है, ये हो जाएगा। अब देखो अगर मैं बात करता हूं आपके पास कि संधारित्र की समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता, समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता, तो धारिता इसकी क्या होती है, C बराबर क्या हो जाता है, epsilon naught A upon D हो जाती है। ये होती है धारिता समांतर प्लेट संधारित्र की, ठीक है। नाउ संधारित्र की प्लेटों के मध्य, प्लेटों के मध्य संचित ऊर्जा, ठीक है, ये ऊर्जा आपने कल लिखी थी और मैं इसका कौन सा फॉर्मूला ले रहा हूँ, क्यू स्क्वायर बटा टू सी काम में ले रहा हूँ। ये समीकरण नंबर दो है और ये समीकरण नंबर तीन है। अब देखो जो अपने फॉर्मूला निकाल रहे हैं वो किसी भी फॉर्मूले से आ सकता है, हाफ सी वी स्क्वायर से भी निकल सकता है, क्यू हाफ क्यू वी से भी निकल सकता है और इससे भी निकल सकता है। आपको सभी फॉर्मूलों से मैं निकाल के बता दूंगा, ठीक है ना। सभी से तो क्या एक फार्मूला और हाफ सी वी स्क्वायर से निकाल के बता दूंगा, तीसरे से आप खुद निकाल के देख लेना। तो संधारित्र की प्लेटों के मध्य जो संचित ऊर्जा है वो ये वाली होती है। अब क्या करते हैं कि सी का मान भी है आपके पास और क्यू का मान भी है आपके पास, तो वही समीकरण एक व दो से मान किस में रखने आपने, तीन में मान रखने पर, तीन में मान रखने पर, तो तीन में मान रख दो आप, ये वाला मान और ये वाला मान किस में रख दो, इसमें रख दो। तो जो संचित ऊर्जा आ जाएगी यू का मान, वो देखो क्यू स्क्वायर, तो A square epsilon naught square E square, ठीक है। और यहाँ पे क्या आ जाएगा, एप्सिलॉन not ए, और ये वाला अपॉन में डी आएगा और वो वाला डी कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा। तो इसको डायरेक्टली मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ डी, ठीक है, ये आ जाएगा। तो अब देखो क्या होगा बच्चों, यहाँ पे एप्सिलॉन not से ये स्क्वायर कैंसिल और ए से ए स्क्वायर कैंसिल, तो u is equal to आपके पास क्या आ गया यहाँ पे, A epsilon naught E square D, ठीक है, ये आ गया आपके पास A epsilon naught, A epsilon naught E square D. एक मिनट, क्या हुआ, बाहर से शोर आने लग जाता है आपको, कई पहले भी मैंने एक बार वीडियो में बताया था। एक चीज़ यहाँ पे और भूल गए अपने टू लगाना, क्योंकि ये टू साथ में चल रहा है सी के, ठीक है ना, ये टू चल रहा है तो अपॉन में क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। तो u is equal to यहाँ पे देखो बच्चों, इसको थोड़ा सा अरेंज करके लिख रहा हूँ मैं, half epsilon naught E square और ए इंटू डी लिख रहा हूँ यहाँ पे। ए इंटू डी को अलग ब्रैकेट में लिखा है। अब कारण क्या है इसका लिखने का, क्योंकि ए इंटू डी यहाँ पे क्या है, यहाँ ए इंटू डी किसके बराबर मानेंगे अपने, v बराबर संधारित्र की प्लेटों के मध्य आयतन, संधारित्र की, संधारित्रों नहीं, संधारित्र की प्लेटों के मध्य आयतन, ठीक है, ये आयतन है यहाँ पे। समझ आया आपको कि संधारित्र की प्लेटों के मध्य का आयतन ले रहे हैं अपने, ये वाला V है और इसका मान A into D, क्योंकि एक क्षेत्रफल है और संधारित्र की प्लेटों के मध्य दूरी D है, तो क्षेत्रफल गुना दूरी प्लेटों के बीच का क्या बन जाएगा, आयतन बन जाएगा। तो U बराबर आपके पास आ जाएगा half epsilon naught E square और यहाँ पे V, और V का ध्यान रखना ये वोल्टेज नहीं है, ये क्या है यहाँ पे आयतन।
तो ये आपके पास ऊर्जा का मान किसके रूप में आ गया, आयतन के रूप में आ चुका है, ठीक है ना। अब अगर मैं क्या करूं, इस समीकरण को, समीकरण चार को क्या करूं, दोनों तरफ v से भाग देने पर, समीकरण यहाँ पे मैं दूसरे पेन से लिख देता हूं, आपको पता लग जाएगा कि समीकरण चार को, चार को दोनों तरफ v से भाग देने पर, v से क्या दे दिया आपने, भाग देने पर, यानी आयतन से भाग देने पर, तो ये बन गया u अपॉन we और इधर बच गया half epsilon naught E square, ठीक है, half epsilon naught E square आपके पास बच गया। और यही फॉर्मूला आपके पास किसका आ रहा था, जो अपने क्या करते हैं स्टार्टिंग में सेकंड चैप्टर किया था तब ऊर्जा घनत्व का, u अपॉन वी, ऊर्जा अपॉन आयतन, इसको अपने ऊर्जा घनत्व कह देते हैं वैसे तो, और यहाँ पे ऊर्जा घनत्व लिखेंगे अपने ऊर्जा घनत्व, और इसका वैसे जो सिंबल होता है वो स्मॉल you से अपने इसको लिखते हैं, क्योंकि ऊर्जा के लिए बड़ा यू अपने काम में लेते हैं और स्मॉल you लिखते हैं, और इसके पैरों में वी लगा देते हैं क्योंकि ये आयतन से संबंधित ऊर्जा होती है। वैसे सामान्य सूत्र इस, सिंबल इसका यही है यू वी, आपकी बुक में तो चलो नहीं दिया, आप ये सिंबल भी यूज कर सकते हो। तो ये बन जाएगा half epsilon naught E square, यानी आपके पास ऊर्जा घनत्व का जो फॉर्मूला आ जाएगा वो half epsilon naught E square की इक्वल आ जाएगा, ठीक है। तो समझ में आया? तो यहां से आपको एक चीज देखो पता लग रही है, क्या चीज पता लग रही है कि जो आपके पास ऊर्जा का मान है वो आयतन के समानुपाती है। तो इसका कारण क्या होता है, इसके भी आयतन के क्या आ जाता है, ऊर्जा समानुपाती आ जाती है। तो अब ये वाला फॉर्मूला आपका क्या है, आयतन से संबंधित है। समझ आया? तो आप, आपने जो आज का टॉपिक पढ़ा उसमें क्या फॉर्मूला निकालना था, ये फॉर्मूला निकालना था। और निकालना कैसे है, देखो ये थ्योरी तो मैंने अपनी तरफ से लिख दी, आपको ज़रूरत नहीं है। आपसे आज तक इस टॉपिक में से बहुत ही कम क्वेश्चन वैसे तो पूछा हुआ है, लेकिन कंपटीशन में पता है क्या करते हैं, आपको कंपटीशन के पर्पज से मैं बताता हूँ। कंपटीशन में यहाँ से क्वेश्चन ऊर्जा के रूप में पूछ लेते हैं, ठीक है। कई बार मेरे सामने भी इस बार जो फर्स्ट ग्रेड का पेपर हुआ था उसमें भी ये क्वेश्चन आया था। और क्वेश्चन कैसे आता है, क्वेश्चन आने का पैटर्न एक जैसा सही होता है, ठीक है ना, बिल्कुल उसी तरीके से पूछते हैं। तो यहाँ पे वो क्या कर देते हैं कि आपसे पूछ लेते हैं निम्न में से, निम्न में से ऊर्जा का सूत्र नहीं है, ऊर्जा का सूत्र नहीं है, आपको दे देंगे हाफ एम वी स्क्वायर, दूसरा एम जी एच, तीसरा half epsilon naught E square, और फोर्थ यहाँ पे कोई और फॉर्मूला दे देंगे हाफ म्यू नॉट और यहाँ पे आपके म्यू नॉट और ई की जगह बी स्क्वेयर वी, ठीक है, इस टाइप से दे देंगे। ये फॉर्मूला आगे, आगे आप पढ़ोगे जब अपने चुंबकीय क्षेत्र वाला चैप्टर करेंगे। तो अब इसमें देखो, इसमें कंफ्यूज हो जाता है आदमी कि कौन सा फॉर्मूला ऊर्जा का नहीं है। तो अब इसमें देखो ये वाला ऊर्जा का सूत्र है तो ये ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता, उसने पूछा सूत्र नहीं है। ये वाला ऊर्जा का है, ये वाला ऑप्शन भी नहीं हो सकता। ये भी कई स्टूडेंट सोच लेंगे ऊर्जा का है और ये चुंबकीय क्षेत्र में संचित ऊर्जा हो जाती है। तो अब इसमें फॉर्मूला कौन सा अपने लगाएं, तो वास्तव में बच्चों ये वाली ऊर्जा क्या है, ऊर्जा ना होके ये वाली ऊर्जा घनत्व होता है। तो ज्यादातर बच्चों के क्या होता है दिमाग में यही चल रहा होता है कि ये वाला जो फॉर्मूला है ऊर्जा का बताया था सर ने, ठीक है, है वास्तव में ऊर्जा ही चलो एक तरह से, लेकिन एकांक आयतन की ऊर्जा है, डायरेक्ट ऊर्जा नहीं बोल सकते आप, एकांक आयतन की ऊर्जा इसको बोल देते हैं। और इस प्रकार के क्वेश्चन सॉल्व करने में कि जब आपके पास ये वाला फॉर्मूला आ जाए कि निम्न में से इसका सूत्र नहीं है, तो इस फॉर्मूले में विमीय सूत्र काम में बहुत जाते हैं। विमीय सूत्र या विमा निकाल के देख लो आप, क्योंकि देखो आपको पता है अगर ऊर्जा का कोई फॉर्मूला यहाँ पे होगा, ऊर्जा बराबर कोई भी फॉर्मूला, तो ऊर्जा की विमा और इधर वाले की विमा क्या हो जाएगी, सेम होगी, ठीक है ना। तो आप चारों फॉर्मूलों की विमा निकाल लो, जिसकी ऊर्जा के समान नहीं आ रही है वही आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन या आंसर हो जाएगा। तो इस टाइप से ये क्वेश्चन पूछा जाता है कई बार पेपर में, ठीक है। अब आपको देखो जो फॉर्मूला है ये, आप में से अगर कोई स्टूडेंट ऐसे सोच रहा हो कि सर आपने कहा था अभी फॉर्मूला जो दूसरे टाइप से, अगर आप में u बराबर हाफ सी वी स्क्वायर से भी ये फॉर्मूला डिराइव कर सकते हो जो आपने अभी किया है। c की जगह तो वही epsilon naught A upon D रख लेना, और v की जगह v यहाँ पे क्या है आपके पास होता है विद्युत, सॉरी विभवांतर होता है ये वाला, ये v क्या होता है यहाँ पे विभवांतर के इक्वल आता है। तो विभवांतर आपके पास E इंटू डी होता है, E का मान आप यहाँ पे सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट रखो और D sigma का मान Q upon A। तो ऐसे करके आप सारा फॉर्मूले में ये वाला मान पुट करके और आंसर इसका निकाल सकते हो। तो ये आप खुद कर सकते हो, मैं नहीं करवाऊंगा, ये वाला फॉर्मूला आप निकाल के देखना सही निकलता है या नहीं निकलता, ठीक है ना। तो ये आपका बच्चों आज का टॉपिक था जो अपने ऊर्जा घनत्व का टॉपिक किया है, तो इसमें इतना ही। अब नेक्स्ट जो टॉपिक है ना वो बहुत ही अच्छे तरीके से करना है, अपनी तरफ से मैं पूरी ट्राई करवाऊंगा आपको टॉपिक करवाने की, तो उसको बहुत ही अच्छे तरीके से समझना भी है और करना भी है, क्योंकि बड़ा टॉपिक है आपका। ये बोर्ड है ना, देखो च-, दो पार्ट करता हूँ मैं इसके हर बार, तो ये चार पार्ट में पूरा होगा, मतलब पूरा बोर्ड एक बार और दो बार बजा जाएगा, ठीक है ना। तो इतना बड़ा डेरिवेशन है, लेकिन है बहुत आसान, अगर आप उसकी प्रैक्टिस कर लेते हो आसान, और पेपरों में चार नंबर का क्वेश्चन में बहुत बार आया हुआ है वो वाला क्वेश्चन, ठीक है। तो नेक्स्ट अपने मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day dear students.